और इस वीडियो को बनाने का मकसद मेरा सिर्फ इतना ही है कि भारत के अंदर, खासकर दिल्ली, क्योंकि मैं यहीं पर रहता हूँ, तो दिल्ली के अंदर जितनी ऐसी बंद पड़ी मस्जिद है मैं उन सबको आबाद देखना चाहता हूँ। दोस्तों सबसे पहले मैं स्वागत करता हूँ आप सभी भाइयों का जो मेरी वीडियो देखते हैं, पसंद करते हैं, लाइक करते हैं और शेयर भी करते हैं। दोस्तों आज मैं जिस मस्जिद में आया हूँ ये है वज़ीराबाद पुल पर मस्जिद। इस मस्जिद की बहुत सारी खासियत है। सबसे पहले तो आप वो देखिए, वो जो सामने है, मेरी उंगली के सामने वो जो पुल है उसे बोलते हैं वज़ीराबाद पुल। इस मस्जिद की कुछ खासियत है जो कभी किसी मस्जिद में देखी नहीं गई, वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। सबसे पहले तो ये जो है मेरे पीछे गुंबद है और ये इसी मस्जिद के जो मेन गेट है उसके सामने बनाया गया है और उसके बीच में एक और छतरी नुमा आकृति बनाई गई है जो काले पत्थर से बनाई गई है। इस तरह की आकृति मस्जिद में पहले तो शायद कभी नहीं देखी गई, फर्स्ट टाइम यहाँ पर मैं देख रहा हूँ। और क्यों बनाई गई है, और साथ में उस मस्जिद के अंदर वहाँ पर लेडीज़ों के लिए कुछ अलग से जगह बना रखी थी जहाँ पर लड़की या लेडीज़ जो भी होती होगी वो नमाज़ पढ़ सकती थी। पास में जाकर दिखाऊंगा, कहीं जाइएगा मत। मस्जिद के सामने गुंबद है, उसकी सीढ़ियाँ देख सकते हैं आप, कितनी छोटी छोटी सीढ़ियाँ हैं। उतरना बड़ा रिस्की है और चढ़ना उससे भी ज़्यादा, क्योंकि बहुत खड़ी सीढ़ियाँ हैं। ये देखिए, ये है वो बाबरी मस्जिद जिसे वज़ीराबाद की मस्जिद भी कहते हैं और वज़ीराबाद के पुल के ऊपर ये मस्जिद बनाई गई है। मस्जिद बहुत खूबसूरत है। ये वाला वो गुंबद टाइप में है, इसे पता नहीं जिस तरह मकबरा बनाते हैं ठीक उसी शेप में है। हो सकता है, ऐसा अंदाज़ा है, मैं सिर्फ अपना अंदाज़ा कह सकता हूँ कि मकबरे की आकृति है, तो हो सकता है यहाँ पर किसी की कब्र हो। पहले मैं दिखाता हूँ इसके अंदर। सबसे पहले ये चीज़ देखिए दोस्तों, ये बैठने के लिए जो अक्सर मस्जिद के बाहर देखते हैं, और ये है गुंबद के अंदर। ये देखिए बड़ा खूबसूरत है और हवादार है, चारों तरफ इसके देखो इस तरह के आले बनाए गए हैं। और यहाँ से आप थोड़ा सा बुरा लग सकता है, यहाँ से देखने में ऐसा लगता है जैसे कि ये कोई मस्जिद नहीं मंदिर हो। अक्सर होता मंदिर में ऐसा होता है, जैसे मेन गेट से एंट्री करते हैं तो सामने इस तरह की आकृति नज़र आती है और उसके सामने एक पत्थर नज़र आ रहा है जहाँ पर अक्सर मूर्तियाँ होती थी। यह मूर्तियाँ होती है, लेकिन ये मंदिर नहीं है दोस्तों, मस्जिद है और बहुत ही खूबसूरत मस्जिद है। ये देखिए, चलो मैं इस आकृति को आपके अंदर से दिखाता हूँ कि ये आखिर है क्या। दरअसल ये पूरी की पूरी आकृति इस काले रंग के पत्थर से बनाई गई है और नीचे भी इसी पत्थर का इस्तेमाल है। और यहाँ जो मैं बता रहा हूँ कि मूर्ति का होता था, यहाँ अक्सर इमाम के जो खड़े होने की जगह होती है वो होती है। और ये रही वो निशानी जो अक्सर मस्जिदों में मिलती है, वो रही मस्जिद। मस्जिद अंदर से दिखाता हूँ, बहुत ही खूबसूरत मस्जिद है, कहीं जाना बिल्कुल ही मत, क्योंकि छोटी सी वीडियो है दोस्तों, ज़्यादा वीडियो मैं लंबी नहीं करने वाला।
ये देखो दोस्तों, मैं मस्जिद के अंदर जा रहा हूँ, वो भी साइड वाले उस रास्ते से। पूरी मस्जिद इन काले रंग के जो पिलर है, पत्थर है, इस पर खड़ी हुई है। ये देखिए, इस तरह के पत्थर पर ये पूरी मस्जिद खड़ी हुई है। यहाँ से ये इस तरह के आर्च बनाए गए हैं। कितना खूबसूरत नज़ारा है। शुरू के दो दो पिलर है और बीच में एक एक पिलर है। पीछे शायद दो होंगे, एक आगे की तरफ एक पीछे की तरफ, लेकिन कह नहीं सकते। अब यहाँ से देखिए कि मस्जिद कितनी खूबसूरत आपको नज़र आएगी। दोस्तों ये जो पिलर है ये इस तरह के, ये 12 पिलर इसके अंदर है और मतलब ये दो के साइड में है ना, तो इसलिए ये 12 है और इस साइड देखें तो ये 6 है इस तरह के, और पीछे, और इससे पूरी मस्जिद कितनी खूबसूरत नज़र आ रही है आप देख सकते हैं। दोस्तों मस्जिद के इस हिस्से में आप यहाँ पर देख सकते हैं जो फूल बने हुए हैं, फूल के बीच में अल्लाह लिखा हुआ है और ऊपर वहाँ पर ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह लिखा हुआ है। और इस तरह की आकृति यहाँ से आप बहुत सारी देख सकते हैं। दोस्तों गर्मी बेहद ज़्यादा गर्मी है आज, 40-45 के आसपास टेम्परेचर है। उसके बाद भी मैं वीडियो बना रहा हूँ, पसीना देख सकते हैं और मेरे कपड़े पूरी तरह पसीने में है। इस मस्जिद की जो खासियत है, जो सबसे अलग चीज़ मैंने देखी, वो ये जो मेरे पीछे है ये है। इससे पहले मैंने किसी भी मस्जिद में इस तरह की आकृति बनी हुई नहीं देखी। ऐसा बताया जाता है कि ये औरतों के लिए नमाज़ पढ़ने के लिए रिज़र्व था, मतलब क्योंकि औरत पर्दे में नमाज़ पढ़ती है, इसलिए इस आकृति के अंदर जो भी आप देख रहे हैं इसकी हाइट आपको छोटी बेशक लगती है, लेकिन जैसे इसके अंदर जाएंगे मैं पूरा खड़ा हो सकता हूँ। अब मैं यहाँ पर देखिए, मेरे यहाँ तक कंधे तक आए हैं और अब इसके अंदर मैं पूरा अच्छे तरह खड़ा हो गया। देखो यहाँ पर जो औरतें होती थी वो नमाज़ पढ़ती थी खड़ी होकर, और रिजर्व थी क्योंकि गिनी चुनी थी। यहाँ पर 1 2 3 कुल मिला के 9 औरतें यहाँ से खड़े होकर नमाज अदा कर सकती थी। अभी क्योंकि मैं वहाँ को नहीं जा सकता, क्योंकि वहाँ पे देख रहे थे ना चमगादड़ों की आवाज़ आ रही है, तो जाना थोड़ा सा ख़तरनाक हो सकता है, हो सकता है चिपट जाए, क्योंकि मेरे पास कोई इस वक्त है भी नहीं। इस पूरी मस्जिद के अंदर सिर्फ मैं अकेला हूँ, कोई नहीं है। और ये वज़ीराबाद जब आएंगे तो वज़ीराबाद रोड पर ही, ऑन रोड ही ये मस्जिद है। चलो मैं बाहर निकल के दिखाता हूँ। ये देखो, बड़ी ही ज़बरदस्त आकृति है। इस साइड से भी थोड़ी सी दिखा दूँ। ये दोस्तों 4 सफ़े बहुत ज़्यादा होती है और 4 सफ़ों में बहुत सारे आदमी यहाँ पर नमाज एक वक्त में अदा कर सकते हैं। और मस्जिद के बाहर जो जितनी जगह है ये बहुत ज़्यादा बड़ी जगह है। यहाँ पर आप, मैंने दिखा तो दी, लेकिन फिर भी एक बार मैं चारों तरफ से दिखाना चाहूँगा। ये देखिए, बेहद खूबसूरत और बहुत बड़ी मस्जिद है ये, लेकिन दुर्भाग्य कहिए, कुछ भी आप कह सकते हैं, ये मस्जिद आबाद नहीं है। बहुत ज़्यादा दुख के साथ कह रहा हूँ कि इस मस्जिद में अब नमाज नहीं होती। ये मस्जिद बहुत दिनों से वीरान पड़ी हुई है। आप इसका एक बार देखिए, इसकी हालत देखिए कि इसे देखने से ही पता चलता है कि यहाँ पर इवन कोई सिक्योरिटी गार्ड भी नहीं है। मतलब इसकी देख रेख के लिए कोई सिक्योरिटी गार्ड भी नहीं छोड़ रखा गवर्नमेंट ने, और ये ऐसी ही पड़ी है। कोई कुछ भी आता है, कुछ भी करता है, इसको डैमेज करता है, क्योंकि ये न केवल ये हमारे मुसलमानों के लिए बल्कि पूरे हिंदुस्तान के लिए एक ऐतिहासिक धरोहर है। कम से कम उस चीज़ के लिए तो गवर्नमेंट को यहाँ थोड़ा सा ध्यान देना चाहिए। मेरा तो बहुत मन कर रहा है कि इस मस्जिद में नमाज़ पढ़ूँ, और सभी लोगों से बस यही मेरा एक हमेशा आग्रह रहा है, एक निवेदन रहा है कि कम से कम भारत में जो मस्जिदें इस तरह की है उन्हें आबाद करने के लिए कुछ तो करे यार, कुछ तो कदम उठाए, कुछ तो ऐसा करे जिससे जो हमारे पूर्वजों की ये मस्जिद फिर से आबाद हो जाए। सच कहूँ तो दिल बहुत रोता है, इतना रोता है मेरा दिल के ऐसी मस्जिद अगर आज के वक्त में बनाने लगे तो करोड़ों रुपए लग जाएंगे और शायद फिर ना भी ऐसी बन पाए। इतनी बड़ी जगह और इतनी बड़ी जगह में इतनी अच्छी मस्जिद और वो बिल्कुल वीरान पड़ी है, कोई यहाँ पर देख रेख करने वाला नहीं है, कोई यहाँ पर नमाज नहीं पढ़ सकता। बस यहाँ बंदे कुछ आते हैं, बाहर खेलते हैं, इसका जो ग्राउंड है साइड में वहाँ पर खेलते हैं, अभी दिखाऊंगा। और लोगों के लिए बस यहाँ पर शांति के दो पल बिताने आते हैं बस, वो भी खासकर वो लोग जो ओयो में जाते हैं, सिर्फ वो यहाँ पर आते हैं और अपना टाइम स्पेंड करते हैं। बाकी इस मस्जिद का आप देख सकते हैं चारों तरफ से कोई नहीं है। मैं एक बार दिखा दूँ आपको, यहाँ पर मेरे अलावा कोई दूसरा ना बंदा ना बंदे की ज़ात। ये देखिए चारों तरफ से एक बार मैं घुमा दिया है इसको, यहाँ पर कोई भी आपको नज़र नहीं आएगा। और क्योंकि स्ट्रक्चर इसका सबसे अलग इसलिए बताता हूँ, पहले यहाँ पर इस तरह की जो खोरनुमा आकृति है जहाँ पर भैंस चारा करती है, इस तरह की आकृति है। वज़ू करने के लिए अगर ये है तो बहुत छोटी है, पर इसका क्या है वल्लाहु आलम, मैं नहीं जानता। और यहाँ पर इस तरह की आकृति मैंने पहली बार देखी है। हालांकि इमाम के लिए जगह होती है, एक तो वहाँ पर होती है मेन गुम्बद जो होता है उसके नीचे, और यहाँ पर भी हो सकती है, लेकिन इस तरह की आकृति में मैंने फर्स्ट टाइम देखी है। और सामने तो मकबरा जो होता है उस तरह की आकृति है। इस मस्जिद के ऊपर भी हम जा सकते हैं, चलिए वहाँ पर आपको लेकर चलता हूँ। ये इस तरह का जिन्ना है जो खड़ा है बिल्कुल एकदम, और मैं धीरे धीरे इसके ऊपर पहुँच गया। ये देखो दोस्तों, ये इसके तीन गुंबद हैं, 1, 2 और 3। और ऊपर से देखने में ये इस तरह से नज़र आते हैं। दो गुंबद ये है, गुंबद नुमा आकृति, ये खुला हुआ है और वो बंद है।
देखो दोस्तों कितना खूबसूरत नज़ारा है। मैं दिखाता हूँ वज़ीराबाद पुल, जो कभी बाबर ने बनवाया था। ये देखिए दोस्तों, ये है वो पुल जो बाबर ने बनवाया था। और ये जो नाला है ये यमुना नदी है, जो कि अब नाले में तब्दील होती जा रही है। देखिए ये झाड़ सब नदी के अंदर ही है ये भी। और ये मेन रास्ता होता था, अब तो उस साइड से बना रखा है वहाँ पे। लेकिन दोस्तों आप सबसे सिर्फ यही अनुरोध है कि इस मस्जिद को आबाद कराने के लिए जो भी आप कर सकते हैं वो करिए, और जितना मैं हो सकता है मैं उतना करूँगा। ये देखो दोस्तों जितना बड़ा ख़तरनाक है, उतरते वक्त सावधानी हटी दुर्घटना घटी रहे बच गया। दोस्तों वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी अगर मैं सारी चीज़ की, मैंने वैसे सारी चीज़ कवर कर दिया, हर एक चीज़ दिखा दी है, पूरा बता भी दिया है। अगर पूरा इतिहास इस मस्जिद का जानना चाहते हो तो इस वीडियो को यहीं पर मैं ख़त्म करता हूं, लेकिन दूसरी वीडियो इसी मस्जिद की मैं बनाऊंगा जिसमें सिर्फ और सिर्फ इसका इतिहास होगा। तो इस वीडियो का मैं यहीं पर समापन करता हूं। आशा करता हूं कि अच्छी लगी होगी। वीडियो को शेयर ज़रूर करना दोस्तों, और इस तरह की जो जितनी मस्जिद है मुझे बताओ कमेंट करके, मैं वहां पर आऊँगा और उन वीडियो को बनाऊंगा, उन मस्जिदों की वीडियो बनाकर लोगों को दिखाऊंगा कि हमारी मस्जिदें वीरान पड़ी है। और कुछ सालों बाद यही होता है कि मस्जिद को तोड़ देते, मस्जिद को तोड़ दी जाती है और उनके स्थान पर मंदिर बना दिए जाते हैं। अक्सर ऐसा होता आया है। मैं नहीं चाहता कि ये मस्जिद भी कभी किसी जगह यहाँ पर मंदिर बन जाए। मस्जिद है, मस्जिद ही रहने दे। आप सबका सहयोग इतना है कि इस वीडियो को शेयर किया करो कम से कम, ताकि लोगों को पता चले कि हमारी मस्जिदों का क्या हाल है।